गाइस कल हमने देखा था लाइट में बहुत सारी चीज़ें पहले हमने देखी थी, देखा था कि लाइट क्या होती है, लाइट फिर हमने देखा था थोड़ा NATURE OF LIGHT के बारे में, प्रॉपर्टीज़ ऑफ लाइट के बारे में भी हमने देखा था। और कल मैंने आपको बोला था कि हम कल पढ़ेंगे THEORIES OF LIGHT। Theories क्या थी regarding the NATURE OF LIGHT, वो हमें आज देखनी है। तो सबसे पहले हम देखेंगे Newton's theory, Newton's corpuscular theory, इसको हम बोलते हैं कॉर्पस्कुलर थ्योरी, क्यूलर थ्योरी। ये न्यूटन ने दी थी 1675 में। और इसके अकॉर्डिंग क्या था, इसके अकॉर्डिंग था कि न्यूटन ने पहल, पहला पॉस्टुलेट इसमें जो दिया था, इसमें न्यूटन ने पहला पॉस्टुलेट दिया था light travels, no, light is emitted और produced, light is emitted from a luminous, luminous body, luminous body in the form of, in the form of <coughs> tiny particles called corpuscles. तो न्यूटन ने पहला पॉस्टुलेट दिया था कि जो ये लाइट है ये इमिट होती है ल्यूमिनस बॉडीज से। ल्यूमिनस बॉडी क्या होती है? ल्यूमिनस बॉडी वो बॉडी होती है जो खुद, जिसके पास अपनी लाइट खुद हो, जो खुद अपनी लाइट इमिट कर सकता है। जैसे हमारे पास बल्ब है, सोर्स ऑफ लाइट जो यूनिवर्स को सप्लाई करती है लाइट, उस सन, वो एक ल्यूमिनस बॉडी है, उसी से लाइट इमिट होती है। और वो किससे होती, वो in the form of particles होती है, जिसको उसने नाम दिया था कॉर्पस्कल्स। और ये कॉर्पस्कल्स क्या है, ये elastic and rigid corpus, corpuscles जो थे ये इलास्टिक और रिजिड पार्टिकल्स थे, इलास्टिक एंड रिजिड। इलास्टिक का मतलब क्या होता है? अ, इलास्टिक का मतलब होता है वो पार्टिकल जिसकी एनर्जी कंजर्व रहे, या हम, अ, सिंपल भाषा में बोले, सिंपल लैंग्वेज में बोले तो जिस स्पीड से ये पार्टिकल किसी के, किसी स्मूथ सरफेस के साथ टकराएगा, उसी स्पीड या एनर्जी के साथ ये वापस आएगा। मतलब इसमें इसकी एनर्जी कंजर्व रहती है, इसीलिए हम इसको इलास्टिक बोलते हैं। मतलब जिस एनर्जी से ये यहाँ गया था उसी एनर्जी से ये वापस आएगा और उसी एंगल से ये वापस आएगा, उसी को हम बोलते हैं इलास्टिक। और फिर दूसरा पॉस्टुलेट, दूसरा पॉस्टुलेट इसने क्या दिया था? दूसरा पॉस्टुलेट न्यूटन ने दिया था, उसके हिसाब से ये कॉर्पस्कल्स जो है, these corpuscles move in a straight line, move in a straight line, in a straight line. ये कॉर्पस्कल्स जो है ये मूव करते हैं स्ट्रेट लाइन में। तो ऑब्वियस सी बात है, जब भी कोई अपनी थ्योरी देता है उसमें जो पॉस्टुलेट्स होते हैं वो वेरीफाई होते हैं। तो इसकी वेरिफिकेशन कैसे हुई कि ये स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करते हैं? तो इसकी वेरिफिकेशन एक एक्सपेरिमेंट से की गई। उस एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया, एक लाइट सोर्स रखा गया यहाँ, यहाँ पर एक लाइट सोर्स रखा गया और ये कुछ ओपेक ऑब्जेक्ट्स रखे गए और उनमें होल किया गया, छोटे-छोटे होल्स किए इन्होंने, ये तीन रखे इन्होंने ओपेक ऑब्जेक्ट्स। अब मैं, आप मान लेना ये होल है, जो ये मैंने थोड़ी बहुत डार्क लाइन डाली, ये होल है। तो क्या हुआ, जब हमने इससे लाइट सोर्स रखा, इधर हमने लाइट सोर्स रखा, तो इधर पे कोई ऑब्जर्व कर रहा था इस लाइट सोर्स को। तो उसने क्या देखा कि ये लाइट सोर्स इन छोटे-छोटे, ये छोटे बहुत छोटे लाइट होल्स थे, होल्स थे, उसने देखा कि इनमें से ये लाइट सोर्स हमें दिखाई दे रहा है। तो इससे ये वेरीफाई हुआ कि लाइट जो है वो स्ट्रेट लाइन में, जो ये कॉर्पस्कल्स है, सॉरी, जो ये कॉर्प्स अकॉर्डिंग टू न्यूटन, जो ये कॉर्पस्कल्स है ये स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करते हैं। इससे इस बात को वेरीफाई किया गया, इस पॉस्टुलेट को वेरीफाई किया गया। और पहला पॉस्टुलेट तो इसका ठीक ही था कि ये ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से इमिट होती है, वो तो सबको पता है ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से लाइट इमिट होती है। और फिर इसने तीसरा पॉस्टुलेट दिया जो इसका गलत था, वो मैं बताऊंगा आपको क्यों गलत था। इसने तीसरा पॉस्टुलेट दिया कि velocity of light, velocity of light is greater is greater in denser medium, denser medium than rarer. तो गाइज ये पॉस्टुलेट जो था ये बिल्कुल ही गलत था, क्योंकि आज हम सब लोगों को पता है जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है वो रेयरर मीडियम में ज़्यादा होती है as compare to denser medium. तो ये पॉस्टुलेट इसका गलत हो गया था, तो इसी की वजह से ये थ्योरी डिसकार्ड हो गई थी। और क्योंकि इसने कम ही दो तीन, अ, फिनोमिनन्स को एक्सप्लेन किया था, बाकी को नहीं किया था, तो ये थ्योरी डिस्कार्ड हो गई। अब हम देखेंगे इसका चौथा पॉस्टुलेट क्या है। वो आप बुक्स पे नहीं देखोगे वो पॉस्टुलेट, लेकिन न्यूटन ने वो भी बोला था। न्यूटन ने बोला था, चौथा पॉस्टुलेट है इसका, न्यूटन ने बोला था due to different sizes, sizes of corpuscles, corpuscles different colors of light are produced, are produced. तो इसने बोला था due to different sizes of corpuscles different colors of light are produced, जो कि कुछ हद तक ठीक था। वो कैसे ठीक था वो मैं आपको बोलूँगा। देखो अगर हम देखें जो डिफरेंट कलर्स ऑफ लाइट हम देखते हैं, सेवन कलर्स जिसका हमने कोड रखा है विबगोयर, वो कैसे हो, कैसे हम परसीव करते हैं, उस, उस वो स्प्लिट कैसे हो जाती है अगर हम उसको प्रिज्म में से पास करवाएँ। वो इसलिए होती है क्योंकि जो डिफरेंट कलर्स ऑफ लाइट है उनकी अपनी अपनी वेवलेंथ है। तो ये जो होती है ये डिफरेंट कलर्स के किस व-, वजह से होते हैं, क्योंकि जो डिफरेंट कलर्स ऑफ लाइट है उनकी अपनी अपनी वेवलेंथ है। तो due to the different sizes of, जब तक इस कॉर्पस्कल को हटाकर हम ये नहीं लिख, लिख लेते कि different sizes of waves different colours are produced, ये अब ठीक हो जाएगा अगर हम लिखेंगे डिफरेंट साइजेस ऑफ वेव्स। इसीलिए मैंने बोला कुछ हद तक ये ठीक है, ठीक था ये वाला पॉस्टुलेट, फोर्थ पॉस्टुलेट।
ये इसी वजह से ठीक था कुछ हद तक, लेकिन फिर ये थ्योरी ही डिस्कार्ड हो गई। तो अब हम देखेंगे इस थ्योरी का कंक्लूजन क्या था, इस थ्योरी ने हमें क्या समझाया। इस थ्योरी ने हमें बहुत सारी फिनोमिनन्स एक्सप्लेन किए, तो उसमें से उसमें से क्या ये तीन उसने एक्सप्लेन किए थे। कंक्लूजन हम देखेंगे इस थ्योरी का, इसने क्या कंक्लूड किया। इसने बोला इस थ्योरी की वजह से हमने प्रोपगेशन ऑफ लाइट को एक्सप्लेन किया कि लाइट कैसे प्रोपगेट और ट्रैवल करती करती है, प्रोपगेशन हमने देखा। दूसरा हमने रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन किया, रिफ्लेक्शन, और तीसरा रिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन किया इस लाइट ने। तो ये तीन चीज़ें इसने एक्सप्लेन की। प्रोपगेशन ट्रैवल कैसे करती है, reflection bouncing back of light, refraction bending of light, ये तीन चीज़ें इसने एक्सप्लेन की। तो ये इस थ्योरी का कंक्लूजन था। ये इसने 1675 में ये थ्योरी दी, ये कुछ इसके पोस्टुलेट्स मैंने आपको बोले, और इसमें इसका कंक्लूजन भी मैंने आपको बोला कि इस थ्योरी ने किस किस चीज़ को एक्सप्लेन किया। इसने प्रोपगेशन को एक्सप्लेन किया, रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन किया और रिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन किया। ये दो हमें आगे पढ़ने हैं, ये दो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, ये हम इंशाअल्लाह रहमान कल पढ़ेंगे। पहले आज हम ये थ्योरीज देख लेंगे। तो अब आएगी हमारी सेकंड थ्योरी। दूसरी थ्योरी क्या थी? दूसरी थ्योरी थी wave theory, wave theory of light. वो किसने दी थी? वो 1676 में हाइजन ने दे, हाइगन या हाइजन इसको बोलते हैं, हाइजन ने दी थी। उसने क्या बोला? उसने बोला पहला पोस्टुलेट इस थ्योरी का जो था वो था light travels light travels in the form of form of wave, और वो कोई ऐसी वैसी वेव नहीं, ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव। तो ये ट्रांसवर्स वेव क्या होती है, ये किस चीज़ का नाम है, ये मैं आपको बोलूँगा। देखो वेव सबको पता है ऐसी होती है, इसकी डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन ये है, और अगर हम प्लेन एक डालें तो ऐसा आएगा और ऐसा आएगा। तो ये वेव जो है ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन, मतलब इस प्लेन, अगर हम इसकी डायरेक्शन में एक लाइन डालें, ये इसके परपेंडिकुलर होती है। देखो यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम देखेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये इस लाइन के साथ 90 डिग्री बनाता है। इस ऐसे इसका, ऐसे ये प्रोपगेट हो रही है। तो इस जो ये वेव है ये अपनी डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के साथ 90 डिग्री एंगल बनाती है। ये इसके साथ राइट एंगल्स पे होती है, उसी को हम बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव। ट्रांसवर्स वेव ये आपको समझ में आया? देखो कैसे होता है, मैं आपको फिर से बोलूँगा। ये एक वेव है, इसकी डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन ये है। डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन क्या, किस बला का नाम है? डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन हम बोलते हैं जिस तरफ ये वेव जा रही है उसी को हम डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन, मतलब मान लो ये ऐसे डायरेक्शन है इसकी, ऐसे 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 ऐसे, तो ये इस प्लेन या इस लाइन के साथ जो हमने इसकी प्रोपगेशन, डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के साथ ये बनाती है राइट एंगल्स। ये क्या हो, इसी को हम ट्रांसवर्स वेव बोलते हैं। दूसरी होती है लॉन्गिट्यूडनल वेव, वो इसके अपोजिट होती है, वो डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के साथ 90 डिग्री एंगल्स पे नहीं होती है, उसको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव, वो उसकी अपोजिट होती है। वेव्स दो किस्म की होती है, लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स। दोनों मैंने आपको बोला क्या होती है। जो ट्रांसवर्स वेव है ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के साथ 90 डिग्री एंगल बनाती है, जो लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है वो नहीं बनाती है। आपको शॉर्ट में इतना ही याद रखना है, बाकी जो ट्रांसवर्स वेव, लॉन्गिट्यूडनल वेव ये आपको ट्वेल्थ में पढ़ना है, जब आप पढ़ोगे ऑसिलेशंस एंड वेव्स उसमें आपको ये पढ़ना है, ये आपको उसी वक्त क्लियर होगा पूरा। अभी मैंने आपको थोड़ा थोड़ा सिंपल बताया कि ट्रांसवर्स वेव और लॉन्गिट्यूडनल वेव किसको बोलते हैं। ट्रांसवर्स वेव अपनी डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के साथ 90 डिग्री एंगल बनाती है और लॉन्गिट्यूडनल वेव नहीं बनाती है। ये आपको शॉर्ट में याद रखना है। और अब दूसरा पॉस्टुलेट क्या था इस थ्योरी का? दूसरा पॉस्टुलेट जो था इस थ्योरी का वो था light requires a medium. Light requires a medium to travel. इसने बोला लाइट को मीडियम की ज़रूरत है अगर इसको ट्रैवल करना है, लेकिन ये गलत था, ये पॉस्टुलेट गलत था। लाइट को कोई मीडियम नहीं चाहिए प्रोपगेशन के लिए, लेकिन उस वक्त ये थ्योरी, ये पॉस्टुलेट डिस्कार्ड नहीं हुआ क्योंकि कुछ साइंटिस्ट्स काम कर रहे थे, उन्होंने उस वक्त इसको एक क्वेश्चन आया कि स्पेस जो वैक्यूम है तो ये लाइट कैसे प्रोपगेट होती है।
लाइट कैसे प्रोपागेट होती है स्पेस में, क्योंकि स्पेस तो वैक्यूम है। लेकिन उस वक्त रिसर्च चल रहे थे कि स्पेस में भी एक मीडियम है, उसका नाम इन्होंने रखा था ईथर। ईथर थ्योरी भी उसको बोलते हैं, ईथर थ्योरी। तो उन्होंने बोला स्पेस में भी एक मीडियम है, उसको हम ईथर बोलते हैं। तो उस वक्त ये डिस्कार्ड नहीं हुआ, लेकिन अब सबको पता है कि स्पेस में, असल में स्पेस में कोई मीडियम नहीं है, स्पेस वैक्यूम है और लाइट को कोई मीडियम नहीं चाहिए प्रोपागेट करने के लिए। ये आपको याद रखना है। इसका ये पॉस्टुलेट था कि लाइट जो है उस वो उसको एक मीडियम की ज़रूरत है, उसको एक क्या बोलते हैं उसको, ज़रिए की ज़रूरत है ताकि वो प्रोपागेट हो सके। लेकिन असल में लाइट को किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं है और ये उस वक्त डिस्गार्ड नहीं हुई क्योंकि उस वक्त ईथर थ्योरी चल रही थी, जिस जिनका मानना था स्पेस में मीडियम है जिसका हम नाम जिसका नाम उन्होंने ईथर रखा था। तो इस वक्त ये इसीलिए ये पॉस्टुलेट डिस्कार्ड नहीं हुआ था, इस पे क्वेश्चंस अराइज नहीं हुए तो थे। तो अब हम इसके थर्ड पॉस्टुलेट पे जाएंगे। थर्ड पॉस्टुलेट क्या था इसका? थर्ड पॉस्टुलेट इसका था कि वेलोसिटी ऑफ लाइट, इसने न्यूटन को सही किया इस पॉस्टुलेट में। इसने बोला इसने बोला velocity of light is smaller in denser medium as compared to rarer to rarer. इसने बोला जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है वो स्मॉलर है, वो लेसर है as compare to denser medium, तो as compare to rarer medium, मतलब रेयरर मीडियम में इसकी लाइट की वेलोसिटी ज़्यादा है as compare to denser medium. ये इसका थर्ड पॉस्टुलेट था। इस पॉस्टुलेट में इसने न्यूटन को सही किया। तो अब हम देखेंगे इसका, इस थ्योरी का कंक्लूजन क्या था। Conclusion of the theory, conclusion क्या था। तो पहले ये फेल हो गई फिनो, कुछ फिनोमिनन्स एक्सप्लेन करने के लिए, मतलब ये फेल हो गई प्रोपगेशन ऑफ light, reflection और रिफ्रैक्शन को फेल हो गई है एक्सप्लेन करने के लिए। क्यों? क्योंकि जो वेव होती है, वेव रिफ्लेक्ट नहीं होती है, वेव रिफ्रैक्ट नहीं होती है। वेव की वजह से हम डायरेक्शन या प्रोपगेशन ऑफ लाइट को एक्सप्लेन नहीं कर सकते। ये भी उसी तरह फेल हो गई इन इन फिनोमिनन्स को एक्सप्लेन करने के लिए। लेकिन इसने दो फिनोमिनन्स को एक्सप्लेन किया। एक को बोलते हैं इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस, दूसरा डिफ्रैक्शन। तो इसने इन दोनों को एक्सप्लेन किया। एक इसने इंटरफेरेंस को एक्सप्लेन किया, दूसरा डिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन किया। इंटरफेरेंस क्या होता है? इंटरफेरेंस मैं आपको थोड़ा ब्रीफली बताऊंगा क्योंकि ये भी आपको वेव्स में ही पढ़ना है ट्वेल्थ में। इंटरफेरेंस हम बोलते हैं जब दो वेव्स मिलती है, ये एक वेव आई, ये एक वेव आई, ये आपस में यहाँ पर मिल गई। तो जब ये वेव्स मिलती है, या तो ये डार्क फ्रिंज बनाते हैं, डार्क डॉट बनाती है, या तो ये ब्राइटर ब्राइटर डॉट बनाती है। तो अगर ये डार्क बनाएगी, इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और अगर ये ब्राइट बनाएगी उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस इसी को बोलते हैं। या तो डिस्ट्रक्टिव होगा या तो कंस्ट्रक्टिव होगा। अगर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा तो ब्राइट फ्रिंज बनेगा यहाँ पर, जहाँ पर ये मिलेगी। अगर कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव हो गया तो डार्क बनेगा जहाँ पर ये मिलेगी। सिंपली आपको याद रखना है, इंटरफेरेंस हम उसको बोलते हैं जब दो वेव्स आपस में मिलती है, वो या तो डार्क फ्रिंज बनाएगी या तो ब्राइट फ्रिंज बनाएगी। उसको अगर डार्क बनाएगी उसको बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, अगर वो ब्राइट फ्रिंज बनाएगी उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ये आपके सिलेबस में नहीं है, अगर आपको याद नहीं भी रहा तो कोई मसला नहीं है। ये मैंने आपको एक्सप्लेन करने के लिए बोला कि इंटरफेरेंस, मैंने इंटरफेरेंस की टर्म आ गई तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा मैंने आपको बोला कि क्या होता है इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव क्या होता है और कंस्ट्रक्टिव क्या होता है। सो, ये दो फिनोमिनन्स, इस डिफ्रैक्शन मैंने आपको कल ही बोला, डिफ्रैक्शन सिंपली होता है जब लाइट फैलती है। लाइट फैलती है किसकी वजह से? वेव नेचर की वजह से। तो उसके बाद आया दूस, इसके बाद तीसरी थ्योरी आ गई। तीसरी थ्योरी वो थी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी वो किसने दी थी? वो दी थी जेम्स मैक्सवेल।
जेम्स मैक्सवेल, वो आप लिख लेना, वो मैंने लिखा क्या कहीं पे कि किसने दी थी और वेट, हाँ वो मैंने लिखा है डेट क्या थी और किसने दी थी। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी किसने दी दी थी? वो दी थी जेम्स मैक्सवेल इन 1873। 1873 तक क्या रही wave theory of light Huygens की। तो इसने क्या बोला, इसका पहला ही पोस्टुलेट था जो लाइट है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन नेचर है। Light is electromagnetic in nature, electromagnetic in nature, in nature. Electromagnetic in nature क्या होता है वो मैंने आपको कल भी बोला, लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। वो किसने बोला? वो बोला जेम्स मैक्सवेल ने। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मतलब क्या है ये फिर से मैं आपको बोलूँगा। देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो होती है उसमें दो चीज़ें होती है, एक तो ये है, अब मैं इसमें थ्री डी कैसे बनाऊं यार, ये आप मान के चलो ये थ्री डी इमेज है, अभी मैं एसेस नहीं कर रहा हूँ, कर पा रहा हूँ थ्री डी इमेज को, लेकिन आप फिर भी मान के चलो कि ये थ्री डी इमेज है। ये एक प्लेन के उस तरफ से है, एक इस प्लेन के इस तरफ से है। तो इसमें एक वेव होती है जो इलेक्ट्रिक फील्ड की होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड, दूसरी होती है मैग्नेटिक फील्ड की, फील्ड की। तो ये दोनों वेव्स आपस में परपेंडिकुलर होती है और ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन, मतलब ये जो मैंने लाइन डाली इसके भी परपेंडिकुलर होती है। तो इसने भी ट्रांसवर्स नेचर को डिफाइन किया, ट्रांसवर्स नेचर ऑफ लाइट, ये परपेंडिकुलर है प्लेन के और आपस में भी परपेंडिकुलर है ये दो वेव्स, मतलब ये आपस में 90 डिग्री बनाते हैं और डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन जिस डायरेक्शन में ये जा रही है उसके साथ भी ये 90 डिग्री एंगल्स बनाते हैं। ये होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। जेम्स मैक्सवेल ने पहला ही पोस्टुलेट यही बोला कि ये जो लाइट है ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन नेचर है, इसका नेचर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, मतलब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जिसमें एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी होता है, मैग्नेटिक फील्ड हो, होता है। दोनों वेव्स जो होती है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड की वेव, दूसरी मैग्नेटिक फील्ड की वेव, ये आपस में परपेंडिकुलर होती है और ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के भी परपेंडिकुलर होती है, मतलब ये ट्रांसवर्स वेव्स है, दोनों ट्रांसवर्स वेव्स है। तो इसने दूसरा पोस्ट, ये पहला पोस्टुलेट था इसका। अब हम देखेंगे इसका दूसरा पोस्टुलेट क्या है। दूसरा पोस्टुलेट इसका ये था कि जो लाइट है इसको किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं है। Light does not require a medium, light does not require a medium to travel. तो इसने ये बोला कि लाइट को किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं है ट्रैवल करने के लिए। <clears throat> तो ये तो पता ही है आपको लाइट को किसी मीडियम की ज़रूरत, मतलब इसने क्या किया, इसने हाइगन को करेक्ट किया इस पोस्टुलेट में। हाइगन ने क्या बोला था, लाइट को मीडियम की ज़रूरत है, लेकिन जो मैक्सवेल है उसने बोला लाइट को किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं है ट्रैवल करने के लिए। तो अब ये थ्योरी इतनी ही थी कि लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, लाइट का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड भी है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, दोनों आपस में परपेंडिकुलर है और वो खुद डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के परपेंडिकुलर है। तो अब इसने क्या कंक्लूजन, इससे हमें क्या पता चला, कंक्लूजन क्या था इसका? इसका कंक्लूजन यही था कि इसने transverse nature of transverse nature को डिफाइन किया, नेचर को डिफाइन किया, ट्रांसवर्स नेचर को जेम्स मैक्सवेल ने डिफाइन किया। अब हमें आ जाती है जो मॉडर्न थ्योरी है, आज की थ्योरी जिस पे आज भी स्टडी हो रही है, जो आज तक वैलिड है, उस थ्योरी का हम बोलते हैं quantum theory. Quantum theory, quantum theory, quantum theory हमें क्या बोलती है? क्वांटम थ्योरी मैक्स प्लैंक ने दी थी, प्लैंक ने दी थी, किसमें दी थी, डेट क्या थी, 1905। 1905 तक मैक्सवेल की थ्योरी ही वैलिड रही। और 1905 में किसने, मैक्स प्लैंक ने एक थ्योरी दी थी जिसका नाम उसने रखा quantum theory of light.
तो उसका पहला पॉस्टुलेट क्या था? उसका पहला पॉस्टुलेट था, पहला पॉस्टुलेट, फर्स्ट पॉस्टुलेट क्या था उसका? पहला पॉस्टुलेट था उसका, जो लाइट है, light is emitted, light emit होती है, लाइट जो है ये इमिट होती है in the form of form of energy bundles, energy bundles और पैकेट्स। इन एनर्जी बंडल्स या पैकेट्स को इसने क्या नाम रखा? इसने इनका नाम रखा क्वांटा और फोटॉन्स, क्वांटा और फोटॉन्स। तो इस थ्योरी में पहला पॉस्टुलेट यही था कि लाइट जो है ये इन इमिट होती है in the form of bundles, energy bundles और पैकेट्स। जिस जिन एनर्जी बंडल्स या पैकेट्स का नाम इसने रखा फोटॉन्स और क्वांटा। फोटॉन्स और क्वांटा कुछ नहीं है, ये इसने ड्यूअल नेचर को एक्सप्लेन किया। मतलब इसने सबको हटाकर सबको हटाकर एक अलग नाम रखा, उसको उसने बोला क्वांटम, क्वांटा या क्वांटा बहुत सारे पैकेट्स को बोलते हैं और क्वांटा एक को बोलते हैं, क्वांटा बहुत सारे को और क्वांटम एक को बोलते हैं। तो इसने नाम इनका रखा क्वांटा या फोटॉन्स। क्वांटा या फोटॉन्स कुछ नहीं है, ये भी एक चीज़ है जिसके दोनों नेचर है, एक तो वेव नेचर भी है और पार्टिकल। इसने डुअल नेचर को एक्सप्लेन किया, इसने बोला कि लाइट जो है इसके पास वेव नेचर भी है और पार्टिकल नेचर भी है। तो सीधी सी बात है, जब इसने बोला ये दोनों चीज़ें हैं, ड्यूअल नेचर थ्योरी इसको हम बोलते हैं, तो इसने बोला ये दोनों है, पार्टिकल भी है वेव भी है, तो इसका मतलब सीधे है ये सब सारे फिनोमिनन्स को एक्सप्लेन करेगा, सारे फिनोमिनन मतलब ये करेगा रिफ्लेक्शन को भी, रिफ्रैक्शन को भी, प्रोपगेशन को भी, ये करेगा डिफ्रैक्शन को भी, इंटरफेरेंस को भी, और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को भी, ये कॉम्पटन इफेक्ट को भी ये एक्सप्लेन करे, करेगा। तो इसका दूसरा पॉस्टुलेट क्या था? इसका दूसरा पॉस्टुलेट था कि जो एनर्जी ऑफ फोटॉन है, energy of photon, energy of photon, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब E of photon is directly proportional to the frequency of vibration. मतलब इसने बोला एनर्जी ऑफ फोटॉन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, फ्रीक्वेंसी ऑफ द वाइब्रेशन। मतलब अगर किसी पार्टिकल के पास पार्टिकल, अगर किसी चीज़ के पास पार्टिकल नेचर, किसी मैटर के पास पार्टिकल नेचर भी है, वेव नेचर भी है, तो सीधी सी बात है उसके साथ फ्रीक्वेंसी होगी, वाइब्रेशन होगी। तो इसने क्या बोला, एनर्जी ऑफ फोटॉन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, फ्रीक्वेंसी ऑफ द वाइब्रेशन के। F frequency of the vibration है। तो आपको पता ही है अगर हमें ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब अगर हम फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज़ करेंगे एनर्जी इंक्रीज़ हो जाएगी, अगर हम फ्रीक्वेंसी को डिक्रीज़ करेंगे एनर्जी डिक्रीज़ हो गई, हो जाएगी। अगर आप एनर्जी डिक्रीज़ हो गई तो फ्रीक्वेंसी भी, ऑब्वियस सी बात है, फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज़ हो जाएगी। अगर एनर्जी इंक्रीज़ हो गई तो फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो आपको पता ही है मैथमेटिक्स में अगर हम इस प्रोपोर्शनैलिटी टर्म, जो ये प्रोपोर्शनैलिटी टर्म है जो ये अल्फ़ा की तरह होती है, अगर इसको हमें हटाना है तो हमें एक तो लाना पड़ता है कांस्टेंट और इक्वल टू साइन बीच में आ जाती है। तो इसका ये कैसे चेंज हो गई, ये बन गई फिर E equal to H F या एच न्यू, फ्रीक्वेंसी को न्यू बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी को डिनोट करते हैं न्यू टर्म से। ये वी जैसा होता है लेकिन थोड़ा टेढ़ा होता है, इसको न्यू बोलते हैं। तो इसने बोला जो energy of a vibe, energy of photon है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन के। तो इस प्रोपोर्शनैलिटी टर्म को हटाने के लिए हमने एक कांस्टेंट लाया एच, इसको बोलते हैं Planck's constant, Planck's constant, constant. तो इसने बोला जो एनर्जी ऑफ फोटॉन है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन के, फ्रीक्वेंसी ऑफ वेव के। तो इस प्रोपोर्शनैलिटी टर्म को हटाने के लिए हमने कांस्टेंट लाया, इक्वालिटी साइन बीच में आ गई। तो ये कांस्टेंट क्या है, इस कांस्टेंट का वैल्यू क्या है, इस कांस्टेंट का वैल्यू है h is equal to six point six point six three into ten to the power minus thirty four joules per second. ये आप याद रखना, जूल्स पर सेकंड, यूनिट इसका जूल्स पर सेकंड है। ये आपको 11th में पढ़ना है, 11th में आपको स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ना है, उसमें ये बहुत सारे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करती है। E is equal to H F. अगर हम देखें, थोड़ा सा मैं आपको वो डिराइवेशन दिखाऊंगा वो कैसे होती है, इससे कैसे न्यूमेरिकल्स सॉल्व होते हैं। तो थोड़ी सी आपको मैं डिराइवेशन दिखाऊंगा। जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी एफ, ये होती है बराबर सी बाई लैम्बडा। लैम्बडा हो गई वेवलेंथ, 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 और ये हो गई velocity of light in vacuum. वो आपको मैंने कल बोला क्या होती है, three into ten to the power eight metres per second. तो अगर हम इस टर्म जो ये फ्रीक्वेंसी है इसके बदले ये लाए सी बाई लैम्बडा, तो ये क्या बनेगी, ये बनेगी ऐसे energy of photon is equal to H C by lambda, क्योंकि हमने एच के बदले क्या लाया, एफ के बदले हमने लाया सी बाई लैम्बडा, क्योंकि जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है बराबर velocity of light upon lambda wavelength, उसके बराबर ये होती है। तो आपको कैसे न्यूमेरिकल्स आते हैं इसमें, आपको आएगा ये एक्स्ट्रा नॉलेज अगर आप याद ना भी रखें कोई बात नहीं, लेकिन अलेवेंथ में आपको ये ज़रूरत लगेगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा आपको यहाँ बोला। अगर आपको थोड़ा कंसेप्ट हो गया यहाँ पे तो आप आसानी से इलेवेंथ में न्यूमेरिकल्स कर सकते हो। और वो पहला ही चैप्टर पहले ही पढ़ाया जाता है और उसमें दिक्कत होती है बच्चों को, थोड़ी बहुत दिक्कत होती है बच्चों को, वो आराम से न्यूमेरिकल्स नहीं कर पाते क्योंकि अपलिफ्ट होता है टेंथ टू इलेवेंथ, टेंथ इलेवेंथ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिफरेंट है टेंथ से, इसीलिए दिक्कत होती है बच्चों में, बच्चों को अडेप्ट होने में। तो एच हमने अब देखा E equal to H C by H C by lambda. तो न्यूमेरिकल्स कैसे आएंगे, न्यूमेरिकल्स आते हैं, आपको एनर्जी दी होती है, वेवलेंथ दी होती है, आपको निकालना पड़ता है, आपको निकालना पड़ता है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी आपको निकालनी पड़ती है। हो गया एक पैटर्न। दूसरा पैटर्न, आपको वेवलेंथ दी होती है, बस वेवलेंथ दी होती है, आपको निकालनी पड़ती है एनर्जी और निकालनी पड़ती है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी और एनर्जी आपको निकालनी पड़ती है। ये दो पैटर्न्स इसमें आते हैं। फिर यूनिट्स के हिसाब से आपको निकालना पड़ता है। अगर नैनोमीटर वो कन्वर्ट वहीं पे दिखाएंगे आपको। ये मैंने आपको इधर थोड़ा ब्रीफली बोला कि क्या क्या न्यूमेरिकल्स इसमें आ सकते हैं और इसी पैटर्न के आते हैं। नीट में आता है एक न्यूमेरिकल, इसमें आता है नीट में।
वो आपको देखना है। मैंने इसलिए आपको इधर कंसेप्ट दिया ताकि आपको फिर आसानी हो, क्योंकि पहला ही चैप्टर यही पढ़ाया जाता है। किसी भी कोचिंग सेंटर में आप जाओ, किसी भी टीचर से आप पढ़ो, तो पहला चैप्टर वो केमिस्ट्री में यही उठाएगा, structure of atom. Structure of atom में आपको यही पढ़ाया जाता है और उसमें दिक्कत होती है क्योंकि सीधा अपलिफ्ट होता है टेंथ टू इलेवेंथ। जो इलेवेंथ है वो डिफरेंट, उसका सिलेबस डिफरेंट है टेंथ से, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। तो उसको उस एनवायरनमेंट में अडाप्ट होने के लिए, अडाप्ट होने में बच्चों को दिक्कत होती है। तो जो हमने ये देखी क्वांटम थ्योरी, क्वांटम थ्योरी ने क्या एक्सप्लेन किया, कंक्लूजन इसका क्या था, कंक्लूजन क्या था, कंक्लूजन क्या था। तो इसने क्या किया, इसने सारे फिनोमिनन्स को, ऑल फिनोमिनन्स को इसने एक्सप्लेन किया, को इसने एक्सप्लेन किया। उसमें क्या था, उसमें सबसे मेजर जो फिनोमेना था that is photo electric effect, photo electric effect. और दूसरा है वो है कॉम्पटन इफेक्ट, कॉम्पटन इफेक्ट। जो ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और कॉम्पटन इफेक्ट है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आपको इलेवेंथ में पढ़ना है, इसी में स्ट्रक्चर ऑफ एटम में आपको पढ़ना है। लेकिन ये कॉम्पटन इफेक्ट जो है ये फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में होता है। सेकंड ईयर PHYSICS में कॉम्पटन इफेक्ट है, वो आपको अभी ज़रूरत नहीं है, बस आपको याद रखना है। इस थ्योरी ने एक्सप्लेन किया एक तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को और, और कॉम्पटन इफेक्ट को, बस आपको इतना ही याद रखना है। इतनी थी ये थ्योरीज। तो क्वांटम थ्योरी क्या थी, ये थी ड्यूअल नेचर। इन शॉर्ट अगर हम क्रक्स देखें, हमने क्या पढ़ा, हमने पहले पढ़ा न्यूटन आया, न्यूटन ने थ्योरी दी, उसने क्या, जैसा वो हर वक्त करता है, न्यूटन थ्योरी देता है फिर अप्लाई हमें करना पड़ता है। न्यूटन ने थ्योरी दी, उसने बोला लाइट जो है ये इमिट होती है ल्यूमिनस बॉडी से in the form of tiny particles called corpuscles, ये तो मैं पहले ही बोला। और ये कॉर्पस्कल्स इलास्टिक होते हैं, रिजिड होते हैं। इलास्टिक क्या होता है, एनर्जी कंजर्व रहती है, एनर्जी चेंज नहीं होती है। जिस एनर्जी से यहाँ से पार्टिकल गया टकरा के ये वापस आएगा उसी एनर्जी से, मतलब रिफ्लेक्ट होके इसी एनर्जी से आएगा, उसी एंगल से आएगा। और उसने क्या बोला, ये जो कॉर्पस्कल्स है ये स्ट्रेट लाइन में मूव करते हैं। फिर मैंने आपको एक्सपेरिमेंट भी बताई क्या हुई थी इस पोस्टुलेट को एक्सप्लेन करने के लिए। फिर तीसरा इसने बोला था जो गलत पोस्टुलेट था इसका, जो उसने बोला था velocity of light in denser medium that is greater than the velocity of light in rarer medium. तो ये वाला पोस्टुलेट गलत था। फिर हम मैंने आपको बोला due to the different sizes, इसने बोला था due to different sizes of corpuscles they produce different colours. आज सबको पता है लाइट सेवन कलर्स में स्प्लिट होती है। तो ये साइज ऑफ कॉर्पस्कल्स की वजह से नहीं है, ये साइज ऑफ वेव्स या वेव लेंथ की वजह से, different wave length of different colours की वजह से क्या होता है, लाइट जो है डिफरेंट कलर्स में स्प्लिट होती है। फिर हमने देखी वेव थ्योरी, वो दी हाइगन ने, वो दी उसने सेवनटीन, सिक्सटीन सेवेंटी सिक्स में दी थी। उसने उसने क्या बोला था, लाइट जो है ये ट्रैवल करती है in the form of wave. Wave क्या है, ट्रांसवर्स। फिर मैंने आपको एक्सप्लेन किया ट्रांसवर्स वेव क्या होती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होती है। इसने जो गलत पॉस्टुलेट बोला, दूसरा ही बोला, उसने बोला light requires a medium, light को मीडियम की ज़रूरत है ट्रैवल करने के लिए, वो गलत था। फिर मैंने आपको बोला क्यों नहीं ये पॉस्टुलेट क्यों नहीं डिस्कार्ड हो गया, क्योंकि उस वक्त ईथर थ्योरी चल रही थी और उन्हें बोला स्पेस में ईथर मीडियम है जिसकी वजह से लाइट वहाँ से ट्रैवल करती है, लेकिन ये गलत है, स्पेस में कोई मीडियम नहीं है, स्पेस वैक्यूम है और लाइट को किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती है ट्रैवल करने के लिए। फिर हमने इसने बोला velocity of light is greater in denser medium than the velocity of light in denser medium is lesser is lesser as compare to the rarer medium. इसने ठीक बोला, ये वाली चीज़ इसने ठीक बोली। ये हम पढ़ेंगे जब हम रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे, उसमें पढ़ेंगे कैसे होता है, स्पीड कैसे कम होती है लाइट की जब ये रियर से रियरर से डेंसर में जाती है। तो इसका कंक्लूजन क्या था, इसने ये फेल हुई सारे रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन और प्रोपगेशन ऑफ लाइट को एक्सप्लेन करने के लिए, लेकिन इसमें इसने दो फिनोमिनन्स को एक्सप्लेन किया, एक तो इंटरफेरेंस, दूसरा डिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन मैंने आपको कल बोला, इंटरफेरेंस आज बोला क्या होता है। फिर क्या हुआ, फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी आई। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी 1873 में जेम्स मैक्सवेल ने दी। उसने क्या बोला, light electromagnetic, light is electromagnetic in nature, light electro light का नेचर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है और इसको कि, किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है ट्रैवल करने के लिए। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैंने आपको बोला क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होती है। तो इसने क्या किया, इसने एक्सप्लेन किया ट्रांसवर्स NATURE OF LIGHT। फिर आई क्वांटम थ्योरी मैक्स प्लैंक ने दी 1905 में। उसने क्या बोला, जो लाइट होती है ये इमिट होती है in the form of energy bundles और पैकेट्स, जिसका नाम उसने रखा क्वांटा और फोटोन। क्वांटा और फोटोन कुछ नहीं है, ये वो मैटर है जिसके साथ दोनों नेचर अटैच होते हैं, वेव नेचर भी और पार्टिकल नेचर भी। और इसमें इसने क्या बोला, जो एनर्जी ऑफ फोटोन है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन। वो मैंने आप, आपको एक्सप्लेन किया कैसे होती है, फिर वो इक्वेशन भी डिराइव करके दी, वो थोड़ी थोड़ी मैंने आपको डिराइव करके दी। अगर आप याद नहीं भी रखोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो आपको एलेवेंथ में पढ़नी है। तो और उसका एच का वैल्यू भी मैंने आपको बोला, उसको अगर आप याद रखोगे अभी से तो आपके लिए आसानी होगी, अगर नहीं भी रखोगे कोई बात कोई बात नहीं है, आप का जो सिलेबस टेंथ में है वो उतना ही है। तो इसने क्या एक्सप्लेन किया, इसने फोटो इलेक्ट्रिक, इसने सारे फिनोमिनन्स को एक्सप्लेन किया, लेकिन मेजर इंपॉर्टेंट जो दो इफेक्ट थे उसने इसको आसानी से एक्सप्लेन किया। पहला तो जो था that's photo electric effect, another is Compton effect. वो मैंने आपको बोला फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में थोड़ा मैंने आपको कल कल बोला था क्या होता है, लेकिन ये जो कॉम्पटन इफेक्ट है ये सेकंड ईयर PHYSICS में है, ये आपको अभी समझ में नहीं आएगा। अभी आप उतना ही पढ़ो जितना आपके सिलेबस में है, थोड़ी बहुत पॉइंट्स मैं एक्स्ट्रा बोलूँगा जिससे आपको हेल्प होगी इलेवेंथ ट्वेल्थ में। तो thank you, bye guys, channel को सब्सक्राइब कर देना, thank you. आज के लिए इतना ही, कल हम देखेंगे रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन क्या होती है उसके लाज हम देखेंगे कल, और बहुत सारा कुछ आपको देखना है रिफ्लेक्शन में। मेजर टॉपिक इसमें रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन ही है। तो thank you guys, आज के लिए इतना काफ़ी है। आज आप यही पढ़ो, फिर से रिवाइज़ करना घर में मैंने क्या बोला क्या नहीं बोला उसको रिवाइज़ करो और पढ़ते जाओ। एम है हम किसी को PHYSICS जो टॉपिक्स है इसमें उसमें प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए बच्चों को, क्योंकि मेजर प्रॉब्लम PHYSICS में ही आती है, उसमें प्रॉब्लम नहीं होगी बच्चों को, ये मेरा वादा है। अगर आप ठीक तरीके से पढ़ोगे, जो मैं पढ़ाऊँगा उसको रिवाइज़ करोगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी PHYSICS में। तो thank you guys, channel को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना वीडियो को। Okay bye guys.